तो आईपीएल दो हज़ार तेईस का मैच नंबर उन्नीस आपको सुनहरा मुकाबला देखने को मिलेगा खूबसूरत से शहर यानी कि कौरवो लॉरवो जीतवो के ईडन गार्डन कोलकाता में, और सामने है यहां पर सनराइजर्स हैदराबाद। एक तरफ है भैया रिंकू की मास्टर क्लास, दूसरी तरफ है एडन मार्करम के जाबाज, और मार्करम का भी पराक्रम आ चुका है, ये टीम भी लय में है। और KKR तो भैया बिल्कुल है तैयार, बेस्ट वर्सेस बेस्ट नहीं, बेस्टम बेस्ट वर्सेस बेस्टम बेस्ट का मुकाबला है। और जब दोनों टीमें आमने सामने है तो थोड़ी सी तगड़ी तकरार यहां पर वार आपको देखने को मिलेगा। और इसके पहले कि हम मुकाबले की भी तरफ चलें, कुछ यहां पर पॉइंट्स में बहुत इंपॉर्टेंट हार्ट टू हार्ट दिल की बात आपसे करना चाहता हूं। और बात कुछ ऐसी है कि भाई हमारी जनता ना, मेरे को इतना प्यार है आप लोगों से कि भाई आ, इसके पहले हमारे वो दस बारह मुकाबलों में लगातार विनिंग स्ट्रीक चल रही थी, हर प्रेडिक्शन एकदम एक्यूरेट जा रही थी, तब भी आप लोगों ने उतना ही अप्रिशिएट किया। और उसके बाद पांच छह मुकाबलों में हमारा मतलब अजीब अजीबो गरीब ही सिलसिला चल रहा है। हम जब प्रेडिक्शन कर देते हैं जो उसको छोड़ के सब हो जाता है, उस मुकाबले में वो टीम पक्का हारेगी ये कंफर्म हो जाता है। एंड I am like, मतलब मैं आपको बताता हूं मैं कैसा हूं ना, मैं मतलब ऊपर वाले से ये कहता रहता हूं कि सही बात है, अब मेरे को विश्वास हो रहा है कि ये उत्कर्ष की ही लाइफ है, डॉक्टर Cric Point ही चल रहा है, सब कुछ सही चल रहा है। क्योंकि अगर मेरी लाइफ में सब कुछ बहुत स्मूथ चलता है ना एक डेढ़ महीने, तो मेरे को खुद विश्वास नहीं होता। मैं खुद बोलता हूं कि मेरी जिंदगी है इतना नॉर्मल कैसे चला रहे हैं, कुछ तो आप ऊपर नीचे ग्राफ कराते रहिए, तो चलो ठीक है वो हो रहा है। आ, लेकिन मैं उसमें एक चीज वैसे और भी हाईलाइट करूंगा कि ये जो मुकाबले हैं आपने देखा, जैसे सीएसके और आरआर में लगा सीएसके जीत गई है, एमएस धोनी रविंद्र जडेजा लगा, लेकिन फिर वो लास्ट बॉल पे क्या हुआ, वो रजवाड़े जीत गए मुकाबले। तो भाई ऐसा होता रहता है। तो अभी मतलब this is I P L, the beauty of I P L, unpredictable league है, सब कुछ प्रिडिक्ट ही कर लिया तो क्या मतलब है। और उसके अलावा लोग मतलब देखते वो विन प्रेडिक्शन ज्यादा है, उसके ऊपर हम दो और प्रेडिक्शन करते हैं, इतनी बोल्ड रहती हैं और मोस्ट ऑफ the time हमेशा सही रही हैं। अब जैसे बटलर और गायकवाड़ का मैंने बोला था कि दोनों में से कोई एक फ्लॉप रहेगा, गायकवाड़ फ्लॉप हो गए थे। अब इतनी बोल्ड प्रेडिक्शन कौन करता है। लेकिन फिर भैया सब कहते हैं कि विन प्रेडिक्शन क्या है इसको बताओ, ये सब छोड़ो यहां पर, तो फिर अभी अपन क्या ही कर सकते हैं, कोई बात नहीं है। खैर ऐसे में बात करेंगे यहां पर आज के मुकाबले में प्लेइंग इलेवन के बारे में, कंपैरिजन करेंगे और फिर विन प्रेडिक्शन कर ही देंगे, भैया करना ही पड़ेगा, क्या कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। Let's start with both teams playing eleven, but before that make sure कि आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लें। इसलिए ज्वाइन कर लें क्योंकि बहुत सारे एक्सक्लूसिव कंटेंट, फनी बातें, हमारी चर्चाएं, ओपिनियन, न्यूज अपडेट सब कुछ वहां पर आता है, जो कि आप बहुत कुछ मिस कर रहे हैं कि अगर आप वहां पर नहीं है तो ऐसा ना करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और ऐसे में चलिए हम शुरुआत करते हैं। Let's start with both teams playing eleven. K K R team, बहुत कुछ है यहां पर डिस्कस करने को। अब क्या ये टीम यहां पर मौका देगी जेसन रॉय को? नहीं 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 नहीं, क्योंकि कहां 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 आप मौका दोगे, ये एक सबसे बड़ा सवाल है। रहमानुल्लाह गुरबाज ने ऐसा कुछ गलत किया नहीं है, विकेट कीपर भी हैं। So I think this team is going to stick with him, also with N Jagadeesan, क्योंकि सिर्फ एक ही मुकाबले में तो मौका दिया। I think Eden garden के मैदान पर टीम उनके साथ एक बार फिर से कंटिन्यू करेगी। So Rahmanullah Gurbaz and Jagadeesan to start. Venkatesh Iyer may be impact player, लेकिन नंबर तीन पर अगर आप पहले बल्लेबाजी करें तो देखने को मिलेंगे। Then Nitish Rana, Rinku Singh, Andre Russell, Shardul Thakur, Sunil Narine, Umesh Yadav, Lockie Ferguson, Varun Chakravarthy. अब देखिए चर्चाएं तो हैं कि आंद्रे रसल की फॉर्म नहीं है, आ, क्या टीम उन्हें ड्रॉप कर सकती है, पर रसल जैसे कैलिबर के प्लेयर को ड्रॉप करना is not actually that easy. तो मुझे नहीं लगता कि टीम ड्रॉप करेगी, लेकिन इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर ऑब्वियसली आपके आपको मतलब दूसरी पारी में श्रेयस शर्मा नजर आएंगे। अगर टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो वेंकटेश अय्यर खेलेंगे मे बी, And then impact player के तौर पर सुयश शर्मा आ जाएंगे, क्योंकि ईडन गार्डन में पिछले मुकाबले में बहुत स्पिन फ्रेंडली कंडीशन थी। और वहीं पर वेंकटेश अय्यर आएंगे अगर आप पहले गेंदबाजी करेंगे तो सुयश शर्मा आपको पहले लाइनअप में नजर आएंगे और बाद में उनकी जगह आपको वेंकटेश अय्यर बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे के के आर टीम के लिए। और ये प्लेइंग इलेवन मैं इनकी एक्सपेक्ट कर रहा हूं। वहीं पर बात करें हैदराबाद टीम के बारे में तो मुझे लगता है कि ये टीम हैरी ब्रोक को एज एन ओपनर ही खिलाएगी। इस मुकाबले में रियल थ्रेट्स हैं अगेंस्ट स्पिनर्स के के आर टीम के, और वो उन्हें मिडिल ऑर्डर मतलब मिडिल ओवर्स में एक्चुअली एक्सपोज नहीं करना चाहेंगे। और इसलिए Mayank Agarwal, Harry Brook to start, which means कि शायद आप अभिषेक के साथ नहीं जा पाओगे। And then Rahul Tripathi, Aiden Markram, Heinrich Klaasen, Washington Sundar, Marco Jansen, Bhuvneshwar Kumar, Mayank Markande, Umran Malik and T Natarajan. और फिर then impact player के तौर पर एक्चुअली आप अब्दुल समाद को ला सकते हो अगर बैटिंग सेकंड कर रहे हो, और साथ ही साथ मयंक को लाओगे अगर बॉलिंग सेकंड कर रहे हो, यानी कि मयंक मार्कंडे अभी मैं उनके साथ स्टार्ट कर रहा हूं with the initial eleven, and then obviously आप वो थोड़ा सा स्वैप कर सकते हो, वो चीजें आप लोग यहां पर समझ रहे हैं। तो ये हो सकती है दोनों ही टीमों की playing eleven. Now let's compare both teams and try to find out कि कौन सी टीम का पलड़ा ज्यादा भारी रहेगा। चलिए शुरुआत करते हैं कैप्टन वर्सेस कैप्टन कंपैरिजन से। तो एक तरफ है नीतीश, दूसरी तरफ है मार्करम। अब देखिए बात यह है ना कि मार्करम का पराक्रम बहुत बेहतर रहा है एंड uh, नीतीश ने भी ऐसा कुछ वैसे गलत तो किया नहीं है। उनके भी आईपीएल दो हज़ार तेईस के आंकड़े तो तीन मुकाबले दो जीते, सिर्फ एक हारे हैं। विन परसेंटेज उनका एक्चुअली मार्करम से ज्यादा बेहतर है, लेकिन मार्करम ने मुकाबले भी तो एज अ कैप्टन दो ही अब तक खेले हैं for Sunrisers Hyderabad team. So ऐसे में आ, कहना बहुत मुश्किल है, बट मुझे लगता है Markram is more of a reliable leader than Nitish Rana. और अगर आप बात करोगे हेड टू हेड की भी तो एक्चुअली उसमें के के आर का पलड़ा भारी है। तो अब ये बहुत इंटरेस्टिंग है कि मार्करम का मुझे लगता है निश्चित तौर पर नीतीश राणा से ज्यादा बेहतर कप्तान है, एस ए ट्वेंटी जीत करा रहे हैं इस वक्त, आ, मतलब साउथ अफ्रीकन टीम के भी कप्तान है। लेकिन आ, बात यह है ना कि जो आंकड़े हैं वो यहां पर के के आर टीम के पक्ष में, और इसलिए मैं इक्वल इक्वल रखूंगा, इक्वलाइजर। किसी के भी तरफ जाना थोड़ा सा पक्षपात हो जाएगा और वो हम कभी नहीं करते हैं। तो ऐसे में कैप्टन रेटिंग में फोर पॉइंट टू स्टार मैं दोनों ही कप्तानों को देना चाहूंगा। और इसके बाद बात करते हैं टॉप ऑर्डर कंपैरिजन के बारे में। तो भैया टॉप ऑर्डर में अगर आप टॉप क्वालिटी टीम बना, बनाने की सोच रहे हो ना, तो वो सिर्फ आपको विजय भव एप्लीकेशन पर बनानी है, ये आपको पता है। क्या फायदे क्या नुकसान है, नुकसान तो ऐसे कुछ है ही नहीं, सिर्फ फायदे फायदे हैं, वो मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा। लेकिन टॉप ऑर्डर कंपैरिजन में के के आर में नजर आएंगे रहमानुल्लाह गुरबाज एंड जगदीशन वेंकटेश अय्यर, हैदराबाद में नजर आएंगे Mayank Agarwal, Harry Brook and Rahul Tripathi. अब चलिए फटाफट से कंपेयर करते हैं गुरबाज बनाम मयंक। देखिए मयंक की लय नहीं है, बिल्कुल बहुत बेहतर खिलाड़ी है, बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस है, पर गुरबाज ने ऐसा कुछ गलत नहीं किया। इस इक्कीस ईयर ओल्ड यंग गन ने ना अपने कैलिबर पर परफॉर्म करके दिखाया है। तो डेफिनेटली इन ईडन गार्डन मैं तो इस खिलाड़ी को बैक करूंगा कि ये पावर प्ले में थोड़ा सा बड़ी बड़ी हिट्स आपको लगाते हुए नजर आए। और उसके बाद हैरी ब्रोक और एन जगदीशन। अब देखिए अब ब्रोक तो पूरी तरीके से ब्रेक हो चुके हैं अगेंस्ट स्पिनर्स, लेकिन वही बात है कि अगर पावर प्ले में आते हैं एंड पेसर्स को यहां पर अटैक करते हैं तो आप हैरी ब्रुक से अच्छा एक्सपेक्ट करोगे। और एन जगदीशन को एक ही मुकाबला मिला, लेकिन उस मुकाबले में कुछ खास ज्यादा कर नहीं पाए, तो इसलिए अभी मैं हैरी ब्रुक के ही साथ जा रहा हूं। और उसके बाद अब वेंकटेश अय्यर और राहुल त्रिपाठी का जब आप कंपैरिजन करेंगे ना तो आईपीएल दो हज़ार तेईस के आंकड़े दोनों के एक्चुअली बहुत ही ज्यादा लाजवाब हैं, लेकिन वेंकटेश ने एक्चुअली सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन हाल फिलहाल में करके दिखाया है और इसलिए ज्यादा बेहतर लय में है, ज्यादा अच्छे स्ट्राइक रेट से भी खेल रहे हैं। कहना टफ है, दोनों ही बहुत अच्छे हैं, पर चलिए होम एडवांटेज मैं वेंकटेश अय्यर को यहां पर देता हूं। और ऐसे में बात करें यहां पर टॉप ऑर्डर रेटिंग्स के बारे में तो KKR को मिलते हैं फोर पॉइंट फोर स्टार और हैदराबाद टीम को मिलते हैं फोर पॉइंट टू स्टार। और भैया स्टार यहां पर अगर बात हो रही है ना सितारों से सजे टोली के, तो सितारों से सजा ही एप्लीकेशन है विजय भव फैंटेसी एप्लीकेशन। और आपने भी अब तक कई बार मेरे मुंह से इस ऐप का नाम सुन लिया है, लेकिन आपको यह भी पता होना चाहिए कि हम सिर्फ कहते नहीं है बल्कि प्रूफ करके दिखाते हैं। अब जैसे मैंने आपसे कई मर्तबा बोला कि यह है सबसे बेस्ट एप्लीकेशन क्योंकि कॉम्पिटिशन सबसे कम है। आपको अगर सच में जीतना है ना, सच में आपको यहां पर हजारों लाखों बनाने हैं इस टी ट्वेंटी लीग में, तो यहीं पर आइए। किसी और ऐप पर जाएंगे जितना लगाएंगे बहुत ज्यादा उतना ही मिल जाएगा, या फिर आप जो है लॉस में ही जाएंगे क्योंकि कंपटीशन ज्यादा है ना, और यहां पर वो है नहीं। और सबसे बेहतरीन ऑफर है, हेड टू हेड कमीशन सबसे कम है, आपको यहां पर हर एक डिपॉजिट पे अच्छे खासे रिटर्न कैशबैक मिल रहे हैं। सब लोग बोनस देते हैं, ये रियल कैशबैक देते हैं। जैसे कि अगर आप पांच सौ रुपए डालते हो और मेरा यहां पर in fact deposit code exclusive जो मेरी जनता को दिया गया है D R C R P five, D R C R P six करके तमाम कोड हैं अलग अलग डिपॉजिट के लिए, जो कि आपको उस एप्लीकेशन पर ही मिल जाएंगे जब आप डिपॉजिट करने जाओगे, सब नीचे वहां पर मेंशन है, आप कोई भी यहां पर अप्लाई करके या यूज कर सकते हो। और फिर आपको यहां पर एक्स्ट्रा कैशबैक पांच सौ रुपए डालने में पच्चीस रुपए एक्स्ट्रा मिल जाता है। और सबसे बड़ी बात क्या है जो मैंने कहा ना प्रूफ करके दिखाते हैं, वो ये है कि अब देखिए आप मुकाबला देख लीजिए सी एस के और आर आर का। इस मुकाबले में क्या हुआ भाई, हमने यहां पर इसी एप्लीकेशन पर टीम बनाई, हमारे पॉइंट्स कोई बहुत ज्यादा नहीं आए थे, लेकिन फिर भी हमने ऑलमोस्ट नाइंटी परसेंट जो है कॉन्टेस्ट क्लीन स्वीप किए और लगभग यहां से चार से पांच हजार का प्रॉफिट कमाया। मैंने बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट ही नहीं की थी, अगर मैंने बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट की होती ना तो यहां पर आपको वो बीस पच्चीस तीस हजार का प्रॉफिट देखने को मिलता आमतौर पर, जो कि हम करते हैं इसी ऐप पर। इसलिए भैया विजय बहुत सबसे बेस्ट है। प्रूफ के साथ बातें करता हूं, यहां पर हवा में तीर नहीं मारता, आपका नुकसान नहीं चाहता, सिर्फ आपका फायदा चाहता हूं। और इसी एप्लीकेशन के लिए टॉप क्वालिटी फैंसी टीम हमारे doctor Cric Point fantasy channel पर आती है, तो फटाफट से जाइए, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, चैनल के साथ जुड़ जाइए और फिर उस इसी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिलेगा, और फिर आपको टॉप क्वालिटी फैंसी टीम हम देते रहेंगे। खैर ऐसे में बात करते हैं दोनों टीमों के मिडिल ऑर्डर कंपैरिजन के बारे में। यहां पर आपको KKR में नजर आएंगे Nitish Rana, Rinku Singh, Andre the Giant, Shardul Thakur. वैसे आंद्रे the giant है पर अब तक वो जायंट रूप देखने को बिल्कुल ही नहीं आया है। और उसके बाद बात करें हैदराबाद की, Aiden Markram, Heinrich Klaasen, Washington Sundar, Marco Jansen. फटाफट से यहां पर कंपैरिजन होगा, बिल्कुल भी टाइम लूंगा नहीं। नीतीश राणा बनाम एडन मार्करम। देखिए राणा साहब ने अच्छा किया है, निश्चित तौर पर अच्छा किया है, पर कप्तान के तौर पर Aiden Markram is a superstar, actually बल्लेबाज के तौर पर सुपरस्टार है। और जिस तरीके की क्वालिटी इनिंग्स वो खेलते हैं और क्वालिटी शॉट्स खेलते हैं, पिछले मुकाबले में आपने देखा सैंतीस रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली, एक सौ अड़सठ के स्ट्राइक रेट से खेला, तो निश्चित तौर पर ज्यादा अच्छा ज्यादा अच्छा इनिंग कंट्रोल, ज्यादा अच्छी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो ले पाते हैं, ज्यादा बेटर बैटर है फॉर श्योर। तो यहां पर मैं एडन मार्करम के साथ जाऊंगा। Then Klaasen और रिंकू सिंह में अब क्लासन को मौका नहीं मिला, अच्छे खिलाड़ी हैं वो, लेकिन रिंकू सिंह का वो जो कार्नेस था ना भाई, मेरे को पॉइंट दे देने दो। आप मेरे को बोलोगे भाई तू पक्षपात कर रहा है, मैं कहता हूं मेरे को करने दो भाई, क्योंकि रिंकू सिंह वो चार पांच छक्के, oh my god, oh my god, definitely यहां पर मुझे इस मैच में उन्हीं को पिक करना है, मैं सोचूंगा भी नहीं। और इसके बाद दोस्तों हम बात करें आंद्रे the giant Russell और वॉशिंगटन सुंदर में, सरप्राइज सरप्राइज, मतलब मैं इसको इक्वल रखना चाहता हूं। कोई सोचेगा कि आंद्रे रसल वॉशिंगटन सुंदर किसी का कंपैरिजन होगा इक्वल इक्वल, क्योंकि आ, कहां रसल का बल्ला चला नहीं है, तो सिर्फ नाम के बल पे भैया हम नहीं चलते हैं, काम करके दिखाइए फिर हम आपको रेटिंग देंगे। तो अभी के लिए मैं यहां पर मामला इक्वल इक्वल ही रखूंगा। और उसके बाद आ, मार्को येंसन बनाम Shardul Thakur, now this is interesting comparison, क्योंकि दोनों ही आ, अच्छे बल्लेबाज हैं। एक्चुअली हाल फिलहाल में दोनों ने अपनी बैटिंग को बहुत इंप्रोवाइज किया है and Marco Jansen is also a gun hitter, जो लोअर ऑर्डर में अच्छी अच्छे छक्के लगाते हैं, अच्छी अच्छी हिटिंग करते हैं, पर आईपीएल में अभी उतना मतलब मौका मिला नहीं है। एंड वहीं पर शार्दुल ठाकुर ने he has performed actually in these conditions, मतलब इसी मुकाबले में ईडन गार्डन में इसी मैदान में आ, इन्होंने करके दिखाया। और इसलिए दोस्तों यहाँ पर इस मुकाबले के लिए मैं शार्दुल ठाकुर के साथ जाऊंगा। और ऐसे में निश्चित तौर पर आप देख सकते हैं कि केकेआर टीम का पलड़ा कहीं ना कहीं थोड़ा सा ज्यादा भारी नजर आ रहा है, ज्यादा और ही भारी होता अगर आंद्रे रसल लय में होते, लेकिन अभी के लिए रेटिंग्स में केकेआर को मिलते हैं साढ़े चार स्टार और सनराइजर्स हैदराबाद को मिलते हैं फोर पॉइंट फोर स्टार। और इसके बाद हम बात करें यहाँ पर दोनों टीमों के ऑलराउंड कंपेरिजन के बारे में, आंद्रे रसल, शार्दुल ठाकुर, सुनील नारायण। वैसे आंद्रे नाम के ही ऑलराउंडर हैं, गेंदबाजी कर नहीं रहे हैं। और हैदराबाद में है Washington Sundar, Aiden Markram, Marco Jansen, तो सही सही ये टू वर्सेस थ्री का ही कंपैरिजन है। और Aiden Markram, Andre Russell, Aiden Markram, आपको मुझे नहीं लगता कोई जस्टिफिकेशन देने की जरूरत है। एंड then Shardul Thakur और Marco Jansen, and now this is interesting comparison once again. मतलब देखिए एज एन ऑलराउंडर यार, actually Marco Jansen is a better allrounder than Shardul Thakur, लेकिन फिर वही बात है कि ये कंडीशन है शार्दुल ठाकुर के घर की। This is tough one, tough one भाई, मैं कंफ्यूज हूं थोड़ा सा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में मदद करिए। शायद मेरा झुकाव इस मैच में शार्दुल ठाकुर के साथ रहेगा, इस पिच पर शार्दुल ठाकुर के साथ रहेगा। और उसके बाद हम बात करें यहां पर वॉशिंगटन सुंदर का सुनील नारायण से, obviously Sunil Narine, Narayan Narayan, unreal consistency है उनकी गेंदबाजी की, तो गेंदबाजी से ज्यादा डोमिनेट करते हैं और बल्लेबाजी में मौके नहीं मिल रहे हैं, मौका मिले तो वहां पर भी ये खिलाड़ी अद्भुत लेवल पर डिलीवर कर सकता है। और उसके बाद ऑलराउंड कंपैरिजन में केकेआर को मिलते हैं फोर पॉइंट थ्री स्टार और हैदराबाद को मिलते हैं four point five star. Tough one है डेफिनेटली, पर रसल की फॉर्म नहीं है और इसीलिए मैं एसआरएच को एक्चुअली में ज्यादा अंक दे रहा हूं, क्योंकि ये मतलब वो आंद्रे रसल नाम के ही ऑलराउंडर है, इस चीज को आप समझिए। और उसके बाद हम बात करें यहां पर स्पिन कंपैरिजन के बारे में, KKR team Sunil Narine, Varun Chakravarthy, Suyash Sharma, Hyderabad Washington Sundar, Mayank Markande. Once again three versus two है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। सुनील नारायण बनाम Washington Sundar, obviously Narayan Narayan, and then Varun Chakravarthy बनाम Mayank Markande, interesting, once again interesting, क्योंकि अब देखिए वरुण चक्रवर्ती ने इस पिच पर बहुत अच्छा किया था पिछले मुकाबले में, पर अगर आप पिछला मुकाबला केकेआर का देखेंगे, इस पिच पर नहीं, पिछला मुकाबला, वहां पर वो उतनी अच्छी लय में नहीं थे। तो कुल मिलाकर इनके साथ इनकंसिस्टेंसी कंसिस्टेंसी का बड़ा पंगा है। अब अगर ठीक उसी तरीके से जैसे पिछले मुकाबले में इस पिच पर बहुत ज्यादा स्पिनर्स को मदद थी, अगर वैसा रहेगा तो फिर वरुण चक्रवर्ती ज्यादा फैमिलियर है, वो डोमिनेट करेंगे।
लेकिन मार्कंडे साहब ने पिछले मुकाबले में तीन से चार विकेटें I think चटकाई थी, बहुत बेहतरीन किया था यार। आ, तो ये बहुत कठिन है यहाँ पर कि सिर्फ वरुण चक्रवर्ती को आप उनके होम एडवांटेज दे दो, और इसीलिए it's a tough one. But मैं जाऊंगा यहाँ पर एक्चुअली ना वो इक्वलाइजर के साथ। मुझे लगता है वरुण चक्रवर्ती, मार्कंडे, एक्चुअली मार्कंडे की तरफ ईमानदारी से मेरा झुकाव थोड़ा सा ज्यादा है, पर आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में मदद जरूर कर सकते हो। आ, आप अपना ओपिनियन, अपने लॉजिकल रीजन मुझसे शेयर करें कि क्यों आप किसी को पिक करोगे, क्या कारण हो सकता है। और ऐसे में बात करें यहाँ पर स्पिन कंपैरिजन के बारे में, तो KKR टीम को मिलते हैं four point six star and Hyderabad को मिलते हैं four point two star. The reason is the same कि सुयश शर्मा भी हैं और उन्होंने बहुत अच्छा किया था इस पिच पे, एंड then Sunil Narayan भी हैं। तो ये चीजें आपको यहां पर ध्यान में रखनी है। और इसके बाद दोस्तों हम बात करें यहां पर पेस डिपार्टमेंट के बारे में, KKR के पास शार्दुल ठाकुर, उमेश यादव, लॉकी फर्गसन। आ, मैं इस मैच के लिए रसल को मतलब कंसीडर नहीं कर रहा हूं, भले वो गेंदबाजी करें लेकिन अब तक नहीं कर रहे हैं, आ, तो थोड़ी सी ज्यादती होगी अगर आप उनको हर जगह ऑलराउंडर सूची में रखें। और उसके बाद हैदराबाद टीम में Bhuvneshwar Kumar, Umran Malik, Marco Jansen and T Natarajan. चलिए करते हैं फटाफट से कंपैरिजन। और उमेश यादव और भुवनेश्वर कुमार, फॉर श्योर उमेश यादव ज्यादा बेटर गेंदबाज है, ज्यादा बेटर लय में है। अब भुवनेश्वर कुमार को ना एक्चुअली वो कंडीशंस बहुत फेवरेबल चाहिए रहती हैं कि थोड़ा सा स्विंग हो एंड ऑल हो, बट उमेश के साथ वैसा चक्कर है नहीं। हिट the deck गेंदबाज हैं, अच्छी पेस के साथ डालते हैं, power play genuine wicket taker हैं। So I definitely go with Umesh Yadav with a more consistency भी उनके साथ है। एंड then उसके बाद Lockie Ferguson, Umran Malik, once again brilliant comparison, but the thing is that कि उमरान और इनके दोनों के पास पेस पेस एंड पेस है। uh, लय ज्यादा, कंट्रोल ज्यादा लॉकी फर्गसन के पास है निश्चित तौर पर, पर जो आंकड़े हैं वो थोड़ा सा उमरान मलिक के पक्ष में ज्यादा हैं। तो यहां पर आ, मतलब ये बहुत टफ है यार, एक्चुअली दोनों टीमें बहुत मजबूत हैं, आ, पर मैं शायद जाऊंगा उमरान मलिक के साथ, maybe you never know, maybe Lockie Ferguson. Tough one यार, टफ वन। एंड मतलब कोई ऐसा मेरे पास साक्ष्य नहीं है जिससे मैं किसी का पक्ष ले सकूं, वो वाली चीज है। और उसके बाद दोस्तों हम बात करें यहाँ पर शार्दुल ठाकुर और मार्को यानसन के बीच में, हाँ तो obviously a better bowler is Marco Jansen. आपको पावर प्ले में डालेंगे, आपके लिए मिडिल ओवर्स में भी डाल सकते हैं, डेथ में भी डाल सकते हैं। So this is the ability of Marco Jansen जो शार्दुल के पास शायद नहीं है। And Marco is more of a wicket taker, जो जिनके पास एबिलिटीज ज़्यादा है, स्विंग है, ज़्यादा अच्छी गति है और ज़्यादा अच्छे से वो आपको मतलब मदद पिच से एक्सट्रैक्ट कराते हैं, जो कि डेफिनेटली उनको ज़्यादा बेटर बनाता है। और ऐसे में उन, आपको नजर आ रहा होगा कि हैदराबाद के पास अभी विकल्प भी ज़्यादा हैं। तो पेस अटैक में निश्चित तौर पर KKR टीम को मिलते हैं फोर पॉइंट वन स्टार और हैदराबाद को मिलते हैं four point five star. Actually pace attack Hyderabad की मजबूती है और स्पिन अटैक इस पिच पर खासतौर पर अगर वैसी ही पिच रही जैसे आर सी बी के खिलाफ रही तो स्पिन अटैक यहां पर KKR की ज्यादा मजबूती रहेगी। तो हैदराबाद यहां पर पेस अटैक में डेफिनेटली डोमिनेट करेंगे। और रही बात फाइनल रेटिंग्स के बारे में, इन सभी पक्षों को ध्यान में रख के तो KKR को मिलते हैं actually twenty six point one out of thirty और यहां पर हैदराबाद को मिलते हैं twenty six out of thirty. क्या कॉन्टेस्ट है भाई, मैं कह रहा हूं बहुत मजा आएगा इस मैच में। और रही बात फाइनल रेटिंग्स की, तो फोर पॉइंट सिक्स स्टार मैंने दिए हैं हैदराबाद को, ब्रिलियंट रेटिंग, क्योंकि अच्छा कर रहे हैं यार, कुछ खराब ऐसा ज्यादा इस टीम ने नहीं किया जो अब की टीम है जिसमें मार्को यानसन है, हेनरिच क्लासन है, एडन मार्करम है, ये चीज आप ध्यान रखिए। और KKR टीम को मिलते हैं फोर पॉइंट सिक्स फाइव, थोड़ा सा होम एडवांटेज मैंने इनको दे दिया है, उस वजह से थोड़े से अंक बढ़ा दिए हैं। बाकी उसके अलावा इनके पास जो स्पिन थ्रेट है वो जो बारह ओवर्स है इनके तीन क्वालिटी स्पिनर्स के, वो हैदराबाद को परेशान कर सकते हैं, क्योंकि स्पिन क्वालिटी इस टीम की काफी ज्यादा बेहतर है। तो ऐसे में दोस्तों ये रहा यहां पर ओवरऑल कंपैरिजन। अब चलिए करते हैं तीन प्रेडिक्शन, भैया कर ही देते हैं, क्या ही करना है, मतलब चलो सुन लो, आप भी सुन लो फटाफट से। पहली प्रेडिक्शन ये है कि सनराइजर्स हैदराबाद टीम अपने दो या दो से ज्यादा विकेटें पावर प्ले में गंवा देंगे। कारण बहुत ही साफ है कि पहली बात तो ना हैदराबाद के पास वो क्वालिटी स्पिन खेलने वाले खिलाड़ी हैं नहीं, हैरी ब्रोक हैं। अब ये टीम क्या करेगी, नारायण को पावर प्ले में दे देगी एक ओवर, या फिर ये किसी को भी दे सकते हैं, वरुण चक्रवर्ती को दे सकते हैं, you never know. और अगर ऐसा करेंगे तो फंसेगी हैदराबाद टीम का लाइनअप। तो इसलिए मुझे लगता है कि आ, दो शायद गिर जाएं, मतलब दो से ज्यादा भी गिर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों मेरी दूसरी प्रेडिक्शन ये है कि एडन मार्करम और त्रिपाठी खेलेंगे, दोनों स्पिन को अच्छा खेलते हैं और वही सबसे बड़ा थ्रेट है KKR टीम का। तो मुझे लगता है उनको वो टैकल करेंगे और पचास प्लस रन दोनों के कंबाइंड बनने वाले हैं। और उसके बाद रही बात विन प्रेडिक्शन को लेकर, किसकी तरफ जाऊं भैया, हर एक फैन मेरे से यही कह रहा है मेरी टीम का नाम मत लेना वरना तेरी ऐसी की तैसी। <laughs> लेकिन ऐसे में भाई मेरा तो आ, काम है किसी ना किसी टीम की तरफ जाना। सारे तथ्यों को ध्यान में रख के मुझे लगता है कि जो होम ग्राउंड है वो KKR टीम को यहां पर एडवांटेज निश्चित तौर पर देगा। और उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट लॉजिकल रीजन समझिए, देखिए हमारी विन प्रेडिक्शन से कुछ नहीं हो रहा है, at the end of the day जो बेटर क्रिकेट खेलेगा वही जीतेगा। बट KKR टीम के वो जो तीन स्पिनर्स हैं उन पर मुझे थोड़ा सा ज्यादा कॉन्फिडेंस है, और अगर वैसी पिच रही ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मुझे लगता है KKR टीम मतलब डोमिनेट कर सकती है, हैदराबाद फंस जाएगी, ऐसा मुझे लगता है। बाकी देखते हैं दोस्तों क्या होता है। हैदराबाद को अंडर एस्टिमेट कभी मत करिए, बहुत मजबूत टीम है, ऑन पेपर बेस्ट टीम है। आ, तो देखते हैं दोस्तों मुकाबले में क्या होगा। आपको क्या लगता है कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी? Let me definitely know in the comment section. Video पसंद आई है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Do not forget to download Vijayi Bhawa application. मतलब अब तक वैसे आपने कर ही लिया, बहुत लोगों ने कर लिया इस लिंक से, आ, परंतु अगर अभी भी आप भूले भटके शिविर में हो तो भाई ऐसी गलती मत करिए, फटाफट से आइए एप्लीकेशन डाउनलोड करिए और फिर टॉप क्वालिटी फैंटेसी टीम बनाना स्टार्ट करिए, जीतना स्टार्ट करिए, लाखों कमाना स्टार्ट करिए। But please note that this game may be habit forming और financially risky, please play responsibly. बाकी मिलते हैं बहुत जल्द, तब तक के लिए take care, good bye, thank you so much.